हेलो एवरीवन दोस्तों, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? दोस्तों यहाँ पर ITI instructor Vacancy को लेकर दोस्तों यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आया हुआ है, जो कि हम इस वीडियो में कंप्लीट बात करेंगे कि आखिर जो ये वैकेंसी दोस्तों ये कौन-कौन से एलिजिबल है, कौन-कौन से ट्रेड वाले, हालांकि ये आईटीआई बेस पे है दोस्तों, लेकिन ये कौन-कौन सा ट्रेड वाले और क्या इसमें रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या है, कितनी सीटें आई हैं दोस्तों, और सब कुछ हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। ITI instructor Vacancy है जो कि आपको पता ही होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम इस वीडियो में डिटेल बात करते हैं। दोस्तों आपको पता है कि हम हर रोज़ इस चैनल पर दो या तीन वीडियो आईटीआई के रिलेटेड हम लोग के आते रहते हैं और आईटीआई की न्यू वैकेंसी के अपडेट लेकर भी हम यहाँ पर आते रहते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। टेलीग्राम में भी जुड़ जुड़ सकते हैं, Pankaj Edutech आप सर्च करेंगे टेलीग्राम में जा करके तो हमारा जो है चैनल मिल जाएगा आपको। और दोस्तों यहाँ पर लिंक भी हम प्रोवाइड करा देंगे आपको। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। आखिर यहाँ पर वैकेंसी कितनी है सब बिल्कुल विधवा जानते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर 2216 नियमित इंस्ट्रक्टर बहाली की वैकेंसी मई तक, इलेक्ट्रीशियन के 331 पद। तो दोस्तों यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन के 331 पदों की जो है ये घोषणा की गई है। तो आखिर दोस्तों यहाँ पर देखिए सब कुछ आप देखेंगे ध्यान से तो इस चीज़ों में सब कुछ थोड़ा क्लियर आपको ध्यान नहीं दिखाई नहीं देगा, लेकिन सब कुछ यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। इस चीज़ को दोस्तों आपको हम बिल्कुल हम आपको क्लियर दिखाई देंगे, दिखाएंगे कि यह सब कुछ क्या है। दोस्तों यहाँ जो कमीशन है ना, जहाँ से भर्ती आ रही है, Bihar technical service commission BTCSC, ठीक है, इसके माध्यम से भर्ती आनी है। और जो वैकेंसी दोस्तों नाम है Bihar ITI instructor vacancy 2023, ठीक है। तो दोस्तों हम यहाँ पर आगे हम कम्प्लीटली डिटेल में बात करेंगे और क्या क्या है सब कुछ हम जानेंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि जो वैकेंसी है इसमें सबसे बड़ी बात है कि बहुत सालों के अथक प्रयास के बाद जो है ये भर्ती आ रही है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर पिछले नौ सालों से लंबा इंतज़ार खत्म, कुल 2216 पदों पर भर्ती आ रही है, नई भर्ती। तो जितने भी यहाँ पर आईटीआई छात्र हैं आपके लिए गुड न्यूज़ है। ताज़ा मिले अपडेट्स के अनुसार हम आपको बताना चाहेंगे कि सरकारी आईटीआई में नियमित इंस्ट्रक्टर अनुदेशक बहाली के लिए पिछले नौ सालों का इंतजार खत्म हुआ है। आपको बता दें कि बिहार राज्य में कुल एक सौ उनचास सरकारी आईटीआई में मई 2023 में 2216 पदों पर नई बम्पर भर्ती लाई जाएगी। शेष बचे पदों पर भर्ती प्रक्रिया को जल्द ही शुरू कर दिया जाएगा। किस आयोग द्वारा भर्ती की जाएगी? Bihar ITI instructor vacancy 2023 के लिए मुख्य तौर पर बिहार तकनीकी सेवा आयोग द्वारा पूर्ति भर्ती प्रक्रिया संचालन किया जाएगा। संख्या और नामांकन क्षमता क्या है? तो दोस्तों यहाँ पर टोटल कुल सरकारी आईटीआई कुल संख्या एक सौ उनचास है बिहार में, और नामांकन की कुल क्षमता दोस्तों अट्ठाईस हज़ार है। निजी आईटीआई कुल संख्या दोस्तों ग्यारह सौ इकहत्तर है और नामांकन क्षमता पूरे दो लाख के आसपास है।
ठीक है दोस्तों, यहाँ पर टोटल जो इलेक्ट्रीशियन का पद है ये तीन सौ इकतीस पदों पर भर्ती की जानी है। फीटर पर दो सौ चौंसठ पदों पर भर्ती की जानी है। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक दोस्तों यहाँ पर दो सौ तिरसठ पदों पर भर्ती की जानी है। I T एवं ई एस एम में दो सौ उनतालीस पद हैं और एक सौ बयासी दोस्तों यहाँ पर इंजीनियरिंग ड्राइंग पे है। ठीक है, एक सौ छिहत्तर वेल्डर का पद है, मैकेनिक डीजल का एक सौ चौहत्तर पद है, वर्कशॉप कैलकुलेशन का एक सौ छियासठ पद है, प्लम्बर का साठ पद है। इसका दोस्तों हम मैकेनिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स एंड अप्लायंस का दो सौ छियालीस पद है, चालीस यहाँ पर टर्नर का है, मैकेनिस्ट का तैंतीस है, इकतीस वायरमैन का है, चौबीस ड्राफ्टमैन सिविल का है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर रेफ्रिजे रेफ्रिजेंट का दोस्तों आप देख सकते हैं चौबीस पद है, स्मार्ट हेल्थ केयर का अठारह पद है, एम एम बी का जो है सोलह पद है, फाउंड्री मैन का सोलह पद है, टेक्निकल एग्रीकल्चर का दस पद है, इलेक्ट्रीशियन डिस्ट्रीब्यूशन का दस पद है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों और भी वैकेंसी यहाँ पर मैकेनिक मोटर का है, ट्रैक्टर का नौ पद है, ड्राफ्ट्समैन मैकेनिक का नौ पद है, टेक्निकल थ्री डी प्रिंटिंग का आठ पद है, टेक्नीशियन स्मार्ट सिटी का आठ पद है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक का छः पद है। तो दोस्तों यहाँ पर वैकेंसी जो है निकाली गई है, सब कुछ अच्छे से हर ट्रेड के लिए निकाली गई है, तो आप लोग यहाँ पर अच्छे से देख लेना। जो वैकेंसी है टोटल बाईस सौ कुछ पदों पर भर्ती की जा रही है। तो दोस्तों यहाँ पर जो भर्ती है ये आप लोग बहुत जल्द देखने को मिल जाएगी, मई तक बात कही गई है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर आपको बहुत जल्द यहाँ पर भर्ती देखने को मिल रही है। दोस्तों यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी की बात करें, आपके पास क्या क्या योग्यता होनी चाहिए, कैसे बन सकता हूँ, तो दोस्तों इसका सवाल यही है कि आवेदकों को संबंधित ट्रेड में आईटीआई डिग्री या डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए और आवेदकों के पास 18 महीने का ITI Instructor ट्रेनिंग और बिहार ITI Instructor काउंसिल में पंजीकृत दसवीं हाई स्कूल या मैट्रिक पास होना चाहिए, ये होना चाहिए। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर जब भी कोई अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करेंगे। फिलहाल ITI Bihar ITI instructor पदों को लेकर दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन आया था वो मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद दोस्तों जब भी कोई अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से बताने की पूरी कोशिश करेंगे। अभी दोस्तों यहाँ पर अभी अप्लाई संबंधित कोई इस तरह की बात नहीं आई है, मई तक ये भर्ती आनी है। तो फिलहाल दोस्तों ये सिर्फ नोटिफिकेशन अखबार में ये माध्यम से ये पेपर में निकला हुआ है, तो जब भी इस तरह की अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से बताने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।